आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं, आप अपने मोबाइल पे आप यहाँ पे Nearby Share से अपना photo video आप डॉक्यूमेंट्स कुछ भी सेंड करना चाहते हैं किसी दूसरे के मोबाइल phone के अंदर, तो कैसे आप कर सकते हैं। इस वीडियो के अंदर हम आपको यही बताएंगे Nearby Share से file transfer कैसे करते हैं, video कैसे हम भेजते हैं किसी दूसरे के मोबाइल phone पर, या आप photo भेजना चाहते हैं तो आप कैसे सेंड कर सकते हैं। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको डिटेल्स में पता चल जाएगा कि हम किसी भी photo video डॉक्यूमेंट्स को या file को आप नियर बाई से Nearby Share से किसी के भी मोबाइल phone के अंदर कैसे आप सेंड कर सकते हैं। जैसे हमारे पास दो मोबाइल phone है, ये है सैमसंग का और ये है एमआई का। तो हम अपने सैमसंग मोबाइल phone से एमआई के मोबाइल phone में हम यहाँ पे file सेंड करके दिखाएंगे Nearby Share के द्वारा। तो आप यहाँ से ध्यान से देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा कैसे हम शेयर कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आप Nearby Share का यूज करना चाहते हैं, file transfer करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको इस पे लॉन्ग प्रेस करना है। जैसे आप इस पे लॉन्ग प्रेस करेंगे, यहाँ पे आपको मिलेगा डिवाइस विजिबिलिटी के नाम से, आपको इस सेटिंग पे क्लिक करना है। जैसे आप इस सेटिंग पे क्लिक करेंगे, आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा। यहाँ पे मिलेगा एवरीवन, कॉन्टैक्ट या हिडन। तो यहाँ पे आपको एवरीवन पे सेलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ पे मिलेगा keep everyone mode on all the time, आप इस पे क्लिक करेंगे। सबसे पहले आपको यही करना है, नहीं तो आपका file transfer नहीं होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे आना है। अब यहाँ पे आपको अपना file सेलेक्ट करना है कि आप क्या सेंड करना चाहते हैं। तो जैसे हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं जो हम file सेंड करना चाहते हैं, तो हम इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ से हम एक video सेंड करना चाहते हैं तो उस वीडियो पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे मिल जाएगा शेयर करने का ऑप्शन, आप शेयर पे क्लिक करेंगे। जैसे आप शेयर पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आ जाएगा Nearby Share का ऑप्शन, आप इस पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे, सबसे पहले आपको इसकी परमिशन को आपको अलाउ करना है। परमिशन इसका कौन सा है तो आपको यहाँ पे नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा वाईफाई, ब्लूटूथ और यहाँ पे लोकेशन। तो आपको ये परमिशन आपको तीनों के तीनों आपको अलाउ कर देना है। यहाँ पे वाईफाई, ब्लूटूथ और उसके बाद लोकेशन का परमिशन, तो ये परमिशन आपको अलाउ कर देना है। और उसके बाद जिस मोबाइल phone के अंदर आप Nearby Share से लेना चाहते हैं file को, उस मोबाइल phone के अंदर भी आपको ब्लूटूथ यहाँ पे और यहाँ पे वाईफाई और यहाँ पे लोकेशन आपको इनेबल कर देना है। तो जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने इसमें इनेबल करके रखा है। और उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा Nearby Share का ऑप्शन, ये रहा। तो आपको अपने मोबाइल phone के अंदर Nearby Share को यहां से ओपन करना है, नहीं तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। अब आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद अब आप, आपके मोबाइल phone के अंदर और उस मोबाइल phone के अंदर Nearby Share ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहां पे आ जाएगा आपके इस वाले मोबाइल phone का नेम, यहां पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो आपको उस नेम पे क्लिक करना है।
जैसे आप उस नेम पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे कुछ सेकेंड का वेट करना है। यहाँ पे आपके सामने एक्सेप्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा सेकेंड मोबाइल फोन के अंदर, तो यहाँ पे आपको एक्सेप्ट कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेंगे उसके बाद आपका file transfer होना स्टार्ट हो जाएगा। जैसा आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो file है वो यहाँ पे ट्रांसफर होना स्टार्ट हो चुका है। तो अब यहाँ पे आपको वेट करना है कि आपका file कितने टाइम में ट्रांसफर होगा। अगर आपका file ज्यादा बड़ा होगा तो ज्यादा समय लगेगा, तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा इंतजार करना है और आपका file यहाँ पे ट्रांसफर हो जाएगा। और ये जो आप file सेंड करेंगे वो file आप इस मोबाइल फोन के अंदर ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ओपन करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो हम यहाँ पे थोड़ा सा इंतजार कर लेते हैं जब तक हमारा ये file सेंड हो रहा है। आप देख सकते हैं कि हमारा जो file है वो पूरी तरीके से सेंड हो चुका है और उसके बाद इस मोबाइल फोन के अंदर वो file यहाँ पे आ चुका है। जैसे हम आपको दिखाते हैं वो file यहाँ पे आ चुका है। अब अपने मोबाइल फोन का गैलरी आपको ओपन करना है। जैसे आप यहाँ पे गैलरी ओपन करेंगे आपको एल्बम पे अपने क्लिक करना है और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा video का ऑप्शन, आप इस पे क्लिक करेंगे और जो file आप यहाँ पे लेंगे, आप फोटो लेंगे या video लेंगे या डॉक्यूमेंट्स लेंगे, वो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि वो हमारा यहाँ पे video आ चुका है, हम इस पे क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे और ये video हमारा यहाँ से प्ले हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इस तरह से आप आसानी से अपने मोबाइल फोन से आप nearby share का यूज करके आप किसी के भी मोबाइल फोन के अंदर आप अपना video, डॉक्यूमेंट्स और यहाँ पे फोटो आप सेंड कर सकते हैं। तो मैं आशा करूंगा आज का video देखने के बाद आपको पता चल गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। इस video के लिए इतना ही। video पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।